हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RPF constable व SI एग्जाम 2024 के आल शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जीके जीएस व करंट अफेयर्स के जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को भी शामिल किया गया है, साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि RPF constable व SI एग्जाम 2024 में आप लोग जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में जीके जीएस व करंट अफेयर्स का अच्छा खासा वेटेज है, 50 क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? रिसेंटली करंट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा राजीव कुमार। अब चूंकि दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे फैक्ट सिलेक्ट रखे गए हैं। पहला पॉइंट है हमारा, राजीव कुमार भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। थोड़ा सा पॉइंट देखेंगे, भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। इस समय उप चुनाव आयुक्त की बात की जाए दोस्तों तो अजय भादु हैं, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। और एक नोट देखिए आप लोग, मार्च 2024 में यानी कि रिसेंटली दोस्तों ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। ये सारे फैक्ट आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। तो मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में राजीव कुमार हैं, उप चुनाव आयुक्त की बात की जाए तो अजय भादु हैं और ज्ञानेश कुमार व सुखबीर सिंह संधू को दोस्तों चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा अनिल कुमार लाहोटी। कौन? अनिल कुमार लाहोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ आप लोग जानते हैं आईओसी के सीईओ कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा रघुराम अय्यर। कौन? रघुराम अय्यर। और इसी के साथ ये क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओसी की अध्यक्ष कौन बनी है? तो पीटी उषा। तो सीईओ इस समय दोस्तों भारतीय ओलंपिक संघ के रघुराम अय्यर हैं और अध्यक्ष की बात की जाए तो पीटी उषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? राहुल सिंह। करेक्ट आंसर होगा, पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रखेंगे। आगे बढ़ते हम लोग, अगला क्वेश्चन है दोस्तों करंट से हमारा, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा दलजीत सिंह चौधरी। कौन? दलजीत सिंह चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर अरविंद पनगड़िया को। किन्हें? डॉक्टर अरविंद पनगड़िया को। थोड़ा सा नोट देखेंगे दोस्तों, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो एन के सिंह थे, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है, ये आप लोग जरूर ध्यान रखेंगे। जैसे कि दोस्तों हमारा निर्वाचन आयोग है, संघ लोक सेवा आयोग है, राज्य के लोक सेवा आयोग हैं, ये सारे संवैधानिक संस्था हैं। जैसे हमारा निर्वाचन दोस्तों योजना आयोग था, नीति आयोग है, ये सारे दोस्तों संवैधानिक संस्था नहीं है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार पूछा गया है। आगे देखिएगा, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत इसका प्रावधान किया गया है। पूरी तरह से दोस्तों आप लोग प्रिपेयर रहेंगे, आपका दोस्तों सुपर फैक्ट है। आर्टिकल 280 में दोस्तों वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है। अगला पॉइंट हमारा, केंद्र और राज्यों के बीच पैसा कितना बटेगा, कैसे बटेगा, इसकी देखरेख करना वित्त आयोग का कार्य है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्या है दोस्तों, भारत के पहले दलित मुख्य चुनाव आयुक्त सीआईसी कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा हीरालाल सामरिया। कौन? हीरालाल सामरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी कि रा के नए प्रमुख कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा रवि सिन्हा। कौन? रवि सिन्हा। नेक्स्ट है, रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी है? तो जया वर्मा सिन्हा है। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे नोट देखिए, भारतीय रेलवे की स्थापना हुई थी 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, मुख्यालय इसका भी नई दिल्ली में है और वर्तमान में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हम लोग, अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव। सुपर क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। ये सारे करंट के क्वेश्चन हैं दोस्तों जिनको हम लोग एक साथ कवर कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्रालय के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा समीर कुमार सिन्हा। नेक्स्ट, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ के अट्ठाईसवें महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा रघु श्रीनिवासन। कौन? रघु श्रीनिवासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा मनोज यादव। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के पच्चीसवें महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा राकेश पाल। कौन? राकेश पाल। नेक्स्ट है, भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा अनिल चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा प्रवीण सूद। थोड़ा सा फैक्ट देखेंगे, सीबीआई का फुल फॉर्म होता था दोस्तों सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन। स्थापना इसकी हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ को और इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली में है। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। ये सारे करंट के क्वेश्चन थे दोस्तों जिनको हम लोगों ने एक साथ कवर किए हैं। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करना चाहेंगे दोस्तों, पुनः हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान देंगे आप लोग, चार पीडीएफ यहाँ पे हमारा लगा हुआ है।
लेकिन हम लोग सबसे पहले RPF Constable और एसआई एग्जाम 2024 के बारे में बात करेंगे, जिसका ऑलरेडी हम यहाँ पे दोस्तों प्रिपरेशन भी कर रहे हैं। दोस्तों इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है, आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपका पूरा मिससेलेनियस का चैप्टर यानी कि विविध का चैप्टर, इसके अलावा आपका जीएस यानी जनरल साइंस व करंट अफेयर्स, इन सब के पूरे पाठ्यक्रम को टोटल दोस्तों 25 पीडीएफ में अच्छी तरह से कवर किया गया है, जिसकी पेड फीस हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। सेकंड पीडीएफ दोस्तों जो हमारा लगा हुआ है कंबाइन अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है, वो बिहार एसएससी व बिहार पुलिस कांस्टेबल का है। Next PDF UP police constable exam 2024 हमें द्वारा अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है। पाठ्यक्रम आप लोग जानते होंगे, आपका पूरा जीके आएगा, पूरा मिससेलेनियस यानी विविध आएगा, पूरा जीएस आएगा यानी सामान्य विज्ञान, पूरा करंट अफेयर्स, सामान्य हिंदी, वहाँ यूपी स्पेशल में स्टेटिक व करंट, इन सब के पूरे पाठ्यक्रम को टोटल उनतालीस यानी कि थर्टी नाइन पीडीएफ में कवर किया गया, जिसकी पेड फीस भी सौ रुपये रखी गई। लास्ट पीडीएफ जो हमारे द्वारा अभ्यर्थी को दिया जा रहा है एसएससी सीपीओ एसआई एग्जाम 2024 के नाम से, और ये पाठ्यक्रम आप लोग जानते हैं कि एसएससी के द्वारा जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवाए जाते हैं, चाहे आपका दोस्तों सीजीएल हो गया, सीएचएसएल, एमटीएस या फिर जीडी, इन सब के पूरे पाठ्यक्रम को अच्छी तरह से कवर कर रहा है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा फुटबॉल से। किससे संबंधित? फुटबॉल से। क्वेश्चन कहाँ से आया? आपका एवरग्रीन टॉपिक है दोस्तों, ट्रेंडिंग टॉपिक है, जहां से दोस्तों कप एवं ट्रॉफी यानी किस खेल में कौन से कप या ट्रॉफियां दी जाती हैं, आप जानते हैं बराबर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम एक सीट लगा दी है, सब कुछ इस सीट में पूरी तरह से कवर किया गया है। अगर इस सीट को आप लोग रिवाइज रखते हैं तो इस टॉपिक से आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन बनेंगे ना, क्वेश्चन आपके मिस होने वाले हैं और ना ही क्वेश्चन आपके गलत होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारा, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा फुटबॉल से। अब एक तरफ कप एवं ट्रॉफियों के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ संबंधित खेल के नाम दिए गए हैं, यानी कौन से दोस्तों खेल में कौन सी कप या ट्रॉफियां दी जाती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों थॉमस कप आप लोग जानते होंगे, ये पुरुषों के द्वारा खेला जाता है। उबेर कप महिलाओं के द्वारा, नारंग कप, सुधीर रमन कप और कोनिका कप, ये इतने मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि बैडमिंटन के खेल में दिए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्या है दोस्तों, Durand cup most important, Rovers cup most important, FIFA विश्व कप आप लोग जानते हैं, संतोष ट्रॉफी भी, निजाम गोल्ड कप, बिट्टर ट्रॉफी और मर्डेका कप, सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि फुटबॉल में दिए जाते हैं। आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट आपका क्या है दोस्तों, Rogers cup, Miami Open, Wimbledon Open, Australian Open, French Open, US Open, सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट कप एवं ट्रॉफियां हैं दोस्तों जो कि टेनिस में दी जाती हैं। ये सारे वर्ल्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। राइडर कप, वाकर कप और कनाडा कप, ये तीनों दोस्तों गोल्फ के खेल में दी जाती हैं। एजरा कप, राधा मोहन कप और classic cup most important polo में दी जाती है। उसके बाद देखेंगे Irani cup, Ranji trophy, Vijay Hazare trophy, Deodhar trophy, Duleep trophy, Ashes cup, Sharjah cup, C K Naidu trophy और मुश्ताक अली ट्रॉफी, ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कप एवं ट्रॉफी दोस्तों जो कि क्रिकेट में दी जाती हैं।
Beighton cup, Aga Khan cup, Azlan Shah cup, Dhyanchand cup आप लोग जानते होंगे, Stanley cup, lady Ratan Tata trophy, Scindia gold cup, Rangaswamy cup जो कि राष्ट्रीय चैंपियनशिप है, गुरु नानक ट्रॉफी, ये हॉकी के खेल में दिया जाते हैं। किस खेल में? हॉकी के खेल में। थोड़े से और रह गए हैं दोस्तों, पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रखेंगे। कैसे भी कोई ट्रिक लगा के, बार बार रट्टा मार के या पीडीएफ लेके अंडरलाइन लगा के स्टडी करके, कुछ भी करके दोस्तों आप लोगों को इन सारे क्वेश्चंस को पूरी तरह से प्रिपेयर रखने होंगे। डेविस कप आपका लाल टेनिस में दिया जाता है। उसके बाद federation cup, India gold cup, grand champions cup और लास्ट है दोस्तों सुपर चैलेंज कप। ये इतने वॉलीबॉल के खेल में दिए जाते हैं। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। सब्सक्राइब करें आप my study channel ShivKrupa classes को इसी तरह के वीडियोस के लिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, धन विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? करेक्ट आंसर का अनुच्छेद 110 में। किसमें? एक सौ दस में। क्वेश्चन कहाँ से आया हुआ दोस्तों? पॉलिटी से। महत्वपूर्ण जो आर्टिकल है विशेषकर उनको दोस्तों कवर किया गया है। यहाँ पे एक सीट लगा दिया दोस्तों। पॉलिटी के सुपर क्वेश्चन जो आपके सभी वनडे एग्जाम में बार बार पूछते रिपीट होते रहते हैं, उनको यहाँ पे दोस्तों मुख्यतः कवर करने का प्रयास किया गया है। इस सीट को अगर आप लोग पूरी तरह से रिवाइज रखते हैं, पॉलिटी के बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों आपके पूरी तरह से कवर रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारा, धन विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 110 में। अब चलिए फैक्ट की ओर। पहला क्वेश्चन क्या है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे आप लोग। डेट जहां पे हम देते हैं पूरी तरह से प्रिपेयर रखें, क्वेश्चन वहां से बनते हैं इसलिए डाला गया है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान को कब अंगीकृत यानी कि पारित किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। दोनों क्वेश्चन एक साथ लगा दिया गया, पहला दिन लास्ट दिन। नेक्स्ट, जिस दिन पहला प्रथम बैठक हुई, जिस दिन दोस्तों बन के तैयार हुआ। अगला क्वेश्चन है, संविधान निर्माण के समय प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर आपका सुपर क्वेश्चन है। और भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? करेक्ट आंसर होगा सच्चिदानंद सिन्हा। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, भारतीय संविधान सभा में चार क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों एक साथ आप लोग। पहला है, भारतीय संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? करेक्ट आंसर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से लेगा? संयुक्त राज्य अमेरिका से, आपका सुपर क्वेश्चन है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई? ये भी सुपर क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया से। और भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया? तो ब्रिटेन से। ये तीनों सुपर क्वेश्चन है। आगे चलते हैं, चार क्वेश्चन आर्टिकल से एक साथ देखिएगा। पहला है वार्षिक वित्तीय विवरण, जिसे हम लोग बजट के नाम से जानते हैं, पूछा जा रहा है का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में? करेक्ट आंसर होगा 112 में। नेक्स्ट, धन विधेयक की परिभाषा जो हमारा क्वेश्चन था, संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद 110 में। नेक्स्ट, अस्पृश्यता कांत का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में? करेक्ट आंसर होगा 17 में। और संसद के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद उन्यासी में। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग।
क्या है दोस्तों, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने दिया? करेक्ट आंसर होगा बलवंत राय मेहता समिति ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन्होंने त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का सुझाव दिया था और इसी से मिलता जुलता है तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ बानबे में। पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। नेक्स्ट, भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। वह भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? तो भाग तीन है, आर्टिकल बारह से पैंतीस है। आगे बढ़ते हम लोग। क्वेश्चन क्या दोस्तों हमारा नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो अनुच्छेद सिक्सटी वन है। नेक्स्ट, किस अनुच्छेद के तहत मंत्रिगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो अनुच्छेद सेवेंटी फाइव है। नेक्स्ट, किस संविधान संशोधन द्वारा गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? तो छप्पनवां संशोधन है जो कि नाइनटीन एटी सेवन में किया गया था। और किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा दिया गया? तो चौवालीसवां संविधान संशोधन था जो कि नाइनटीन सेवेंटी एट में किया गया था। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। ये सुपर क्वेश्चन थे पॉलिटी के दोस्तों, जिनको हम लोगों ने एक साथ कवर किए हैं। पीडीएफ के लिए ऑलरेडी बात हो चुकी है। बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का हमारा कंबाइन है। RPF constable और एसआई एग्जाम 2024, एसएससी सीपीओ एसआई एग्जाम 2024 और यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या हमारा, वॉलीबॉल खेल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? करेक्ट आंसर होगा छह खिलाड़ी। ये भी आपका ट्रेंडिंग टॉपिक है। यहाँ से हम ऑप्शन में पढ़ाएं कोई भी क्वेश्चन दोस्तों तो आप लोग कभी कवर नहीं कर सकते और कंफ्यूजन हमेशा क्रिएट होगी, इसलिए हम दोस्तों ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं रखते हैं। अब ये इसका टॉपिक है दोस्तों, स्मार्ट स्ट्रेटजी के जरिए आप जब चाहे एक मिनट में रिवाइज कर सकते हैं। सब कुछ पूरी तरह से इस टॉपिक से जितने क्वेश्चन बनते हैं इस सीट में कवर कर लिया गया है। इस सीट को आप लोग किसी भी तरह से दोस्तों प्रिपेयर रखेंगे, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ना क्वेश्चन मिस होंगे और ना ही क्वेश्चन गलत होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है, वॉलीबॉल खेल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? करेक्ट आंसर होगा छः खिलाड़ी। अब प्रमुख खेलों में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या को हम लोगों को देखने हैं। एक तरफ खेल के नाम है, दूसरी तरफ खिलाड़ियों की संख्या है। सबसे पहले रग्बी फुटबॉल कितने खिलाड़ी होते हैं? पंद्रह खिलाड़ी। उसके बाद तीन एक साथ देखेंगे, हॉकी, फुटबॉल और क्रिकेट, क्योंकि तीनों में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। खो खो और बेसबॉल दो एक साथ देखेंगे, नौ खिलाड़ी होते हैं। जिम्नास्टिक में आठ खिलाड़ी होते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या है दोस्तों आपका, नेटबॉल, कबड्डी और वाटर पोलो, तीन खेल हैं दोस्तों जिसमें सात खिलाड़ी होते हैं। वॉलीबॉल के प्रत्येक पक्ष में छह खिलाड़ी होते हैं, बास्केटबॉल में पांच खिलाड़ी होते हैं, पोलो में चार खिलाड़ी, टेनिस एवं टेबल टेनिस में एक या दो खिलाड़ी होते हैं। पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे, इसी में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और रिपीट होते रहते हैं। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा अरविंद घोष है। महत्वपूर्ण जो प्राचीन पुस्तकें हैं आपका सिलेक्टेड दोस्तों टॉपिक कह सकते हैं हम लोग, बराबर क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। एक सीट लगा दिया है जितने प्राचीन पुस्तकों से रिलेटेड दोस्तों आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, सबको पूरी तरह से इसमें कवर किया गया। अगर इस सीट को रिवाइज रखेंगे, इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन बनेंगे आपके क्वेश्चन दोस्तों सॉल्व हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है हमारा, लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा अरविंद घोष। अब एक तरफ महत्वपूर्ण पुस्तकों के नाम, दूसरी तरफ संबंधित राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय लेखक के नाम दिए गए हैं। सबसे पहले मुद्रा राक्षस, लेखक कौन है? विशाख दत्त। नेक्स्ट अष्टाध्यायी के लेखक पाणिनि है। राजतरंगिणी के लेखक कल्हण हैं। अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य या कौटिल्य और इनका एक और नाम है विष्णुगुप्त। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। गीत गोविंद मोस्ट इंपॉर्टेंट लेखक जयदेव हैं। वेल्थ ऑफ नेशंस के लेखक एडम स्मिथ है। पॉलिटिक्स के लेखक अरस्तु हैं। मदर इंडिया के लेखक कैथरीन मेयो हैं। उसके बाद देखेंगे Hind Swaraj, my experiment with truth और यंग इंडिया, तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि महात्मा गांधी के हैं। केसरी के लेखक बाल गंगाधर तिलक हैं। The discovery of India, Bharat एक खोज आप लोग जानते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। कॉमनवेल्थ के लेखक केनी बेसेंट हैं। पूरी तरह से दोस्तों ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्या है आपका? इंडिया डिवाइडेड मोस्ट इंपॉर्टेंट लेखक कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अल हिलाल के लेखक अबुल कलाम आजाद हैं। कामायनी के लेखक जयशंकर प्रसाद, यामा महादेवी वर्मा, मेघदूत कुमार संभवम और अभिज्ञान शाकुंतलम, ये तीनों बुक्स के लेखक कालिदास हैं। पद्मावत के मलिक मोहम्मद जायसी हैं। आईने अकबरी और अकबरनामा दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान देंगे आप लोग। आईने अकबरी और अकबरनामा दोनों के लेखक अबुल फजल हैं, पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप नंबर हमारा लगा हुआ है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, इंडोनेशिया की राजधानी वहाँ मुद्रा क्या है? करेक्ट आंसर होगा राजधानी जकार्ता है और मुद्रा यहाँ की रुपया है। आप जानते हैं दोस्तों ये टॉपिक आपका एवरग्रीन टॉपिक है, बराबर आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ पे हम दोस्तों राजधानी के नाम भी पूरी तरह से अपडेट कर दिए हैं ताकि आपके एग्जाम में किसी भी ट्रेंड से क्वेश्चन पूछे जाएं तो इस टॉपिक से कोई क्वेश्चन आपके मिस ना हो। ध्यान देंगे यहाँ पे हमारे द्वारा दो सीट बनाई गई है जो कि पीडीएफ में पूरी तरह से दिया गया है। एक भारत एवं उनके पड़ोसी देश को विशेषतर और दूसरे दोस्तों विश्व में जो महत्वपूर्ण देश हैं जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं उनको भी पूरी तरह से कवर किया गया है। तो ये पहली सीट है दोस्तों, यहाँ पे हम लोग इसको रिवाइज करने वाले हैं जिसमें भारत के पड़ोसी देश को मुख्यतः यहाँ पे दोस्तों डाला गया है। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। एक तरफ दोस्तों पहले देश के नाम है, फिर राजधानियों के नाम और लास्ट में मुद्रा के नाम। सबसे पहले बांग्लादेश, राजधानी इसकी ढाका है, मुद्रा यहाँ की टका है। नेक्स्ट भूटान, भूटान की राजधानी थिम्पू है, मुद्रा यहाँ की नगुलटरम है। अगला नेपाल है, नेपाल की राजधानी काठमांडू है और मुद्रा दोस्तों यहाँ की रुपया है। फिर है पाकिस्तान, राजधानी इस्लामाबाद है और मुद्रा यहाँ की रुपया है। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे, कैसे भी करके कोई ट्रिक लगा के, रट्टा मार के या पीडीएफ से दोस्तों रिवाइज करके। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है, मुद्रा यहाँ की अफगानी है। चीन की राजधानी बीजिंग है, मुद्रा यहाँ की युआन है। ईरान की राजधानी तेहरान है, मुद्रा यहाँ की रियाल है। इराक की राजधानी बगदाद है, मुद्रा यहाँ की दिनार है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है, मुद्रा यहाँ की रुपया है। बहराइन बहरीन की राजधानी दोस्तों मनामा है, मुद्रा यहाँ की दिनार है। मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर है और मुद्रा यहाँ की तुगरिक है। मालदीव की राजधानी माले है और मुद्रा यहाँ की दोस्तों रुफिया है। क्या है? रुफिया है। आगे बढ़ते हम लोग।
अगला क्या दोस्तों हमारा? लेबनान। लेबनान की राजधानी बेरूत है, मुद्रा की पाउंड है। फिर है कुवैत, कुवैत की राजधानी कुवैत सिटी है, मुद्रा की दिनार है। वियतनाम राजधानी हनोई है, मुद्रा की डाग है। ओमान, ओमान की राजधानी क्या है? मस्कट, मुद्रा है की रियाल है। जापान, जापान की राजधानी टोक्यो, मुद्रा की एन है। कतर, कतर की राजधानी दोहा, मुद्रा है की रियाल है। क्या है? रियाल है। एक और रह गया है क्या हमारा दोस्तों? कतर, कतर की राजधानी दोहा, मुद्रा की रियाल हो चुका है। तुर्की की राजधानी अंकारा, मुद्रा की लीरा है। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप नंबर हमारा लगा हुआ है। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा स्वामी विवेकानंद ने। फेवरेट क्वेश्चन है, प्रमुख समाज सुधार जो धार्मिक आंदोलन है हमारे। तो कहाँ से अब स्टेटिक से क्वेश्चन आया हुआ, तो स्टेटिक के जितने भी टॉपिक्स हैं दोस्तों हमारे, ये आपका दोस्तों वन लाइनर के जरिए यहाँ पे लास्ट में जो हम लगाते हैं, रैपिड फायर के जरिए सॉल्व करते हैं, ये आपके दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन एक साथ कवर करते हैं। यहाँ पे दोस्तों स्टेटिक जीके यानी हिस्ट्री से, पार्टी से, ज्योग्राफी से, इकोनॉमी से, आपके सारे मिसलेनियस के चैप्टर से और जनरल साइंस, इनके जो मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों आपके सभी वन एग्जाम में बार बार पूछे थे, रिपीट होते रहते हैं, उन सभी प्रश्नों को दोस्तों यहाँ पे कलेक्शन किया जाता है उनका। तो इनको दोस्तों पूरी कॉन्सेंट्रेट होकर आप लोग सर्व करेंगे, रिवाइज जरूर करेंगे, इसलिए मैं पीडीएफ के बारे में बार बार बोलता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन से। क्या हमारा क्वेश्चन, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है तो इसका वाहक क्या है? विषाणु है। नेक्स्ट, आलू में मोज़ेक रोग का कारक तत्व है तो भी विषाणु है। नेक्स्ट, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? शैवाल का। नेक्स्ट, फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? करेक्ट आंसर होगा फ्लोरिकल्चर। क्या? फ्लोरिकल्चर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या है दोस्तों हमारा? डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे? झाड़ियों के अध्ययन से। नेक्स्ट, पोडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो भूमि का यानी कि मिट्टी का। नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? गोदेदार पुष्पासन। किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता? वो साइकस है। अगला है, सौर विकिरण किसके द्वारा मापा जाता है? तो पायरोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट, किसके द्वारा जल का शुद्धिकरण किया जाता है? तो क्लोरीन के द्वारा। अगला है, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ पर स्थित है? पुणे में। वहाँ फ्री आयन का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्या? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन देखिएगा आप लोग। क्वेश्चन है हमारा, समुद्री जल का नमक किस विधि द्वारा तैयार किया जाता है? तो वाष्पीकरण के द्वारा। नेक्स्ट, एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? करेक्ट आंसर होगा आयरन की कमी से। बार बार पूछा जाता है। दो क्वेश्चन देखेंगे एक साथ। पहला है, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? तो आयरन ऑक्साइड है। वह इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर किसकी परत होती है? तो सिलिकॉन की। आगे बढ़ेंगे, डायनेमो किस सिद्धांत पर आधारित है? तो फैराडे के नियम पर। नेक्स्ट, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? तो अप्सरा के नाम से। वह हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया पर। अगला है, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो गैसों के दबाव की। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, देखेंगे आप लोग। गोविंद स्वामी पिल्लई का संबंध किस वाद्य से? वायलिन से है। कजरी किस राज्य का प्रसिद्ध लोकनृत्य है? उत्तर प्रदेश का। बाउल किस राज्य का प्रसिद्ध लोकनृत्य है? पश्चिम बंगाल का। व नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? तो गोदावरी। नेक्स्ट है, जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य से? तबला से। महान्यायाधीश की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? करेक्ट आंसर अनुच्छेद 76 के अंतर्गत। पुलिस व्यवस्था की सूची विषय राज्य सूची का। वह पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा उदयन ने। आगे बढ़ते हैं।
अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? जेम्स प्रिंसेप ने। अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। चरक किसके दरबार का प्रसिद्ध चिकित्सक था? कनिष्क के। और तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासन काल में किया गया? तो सम्राट अशोक के। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? करेक्ट आंसर होगा राजराज प्रथम ने। नेक्स्ट, सिजदा एवं पाबोस प्रथा किसने चलवाई? बलबन ने। अस्थायी सेना की प्रथा किसने प्रारंभ की? अलाउद्दीन खिलजी ने। अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहते थे? कृष्णदेव राय के। आगे बढ़िए, विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? हम्पी से। कबीर के उपदेशों का संग्रह है तो बीजक है। अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन थे? शंकराचार्य। वहाँ हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? गुलबदन बेगम ने। आगे बढ़िए, चलिए दोस्तों थोड़ा सा आगे चलते हैं, सीट को सामने लाते हैं। क्या क्या है हमारा? पहला है शेर शाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो सासाराम बिहार में। एग्जैक्ट लोकेशन सासाराम भी डाल दिया गया है। अकबरनामा की रचना किसने की थी? अबुल फजल ने। खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने। और भारत में मनसबदारी प्रथा किसने प्रारंभ की? तो अकबर ने। नेक्स्ट है सहायक संधि किसने लागू की थी? तो लॉर्ड वेलेजली ने। वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट किसने लागू किया? लॉर्ड लिटन ने। दस मई अठारह सौ सत्तावन, ये डेट नहीं भूलेंगे। कोई सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? मेरठ से। और सत्यार्थ प्रकाश किसकी कृति है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती की। और देखेंगे तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे? देवेंद्रनाथ टैगोर। अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे? B D Savarkar. Ganpati एवं शिवाजी उत्सव किसने प्रारंभ किया? बाल गंगाधर तिलक ने। और टिहरी बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा भागीरथी नदी पर। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इडुक्की परियोजना किस नदी पर संचालित है? तो पेरियार नदी पर। ओजोन परत किस मंडल में स्थित है? समताप मंडल में। मौसम संबंधी घटनाएं किस मंडल में घटित है? तो क्षोभ मंडल में। नरसिंहम समिति का संबंध किससे? बैंकिंग सुधार से। अगला, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में? दो सौ अस्सी में। राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि एनडीसी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बावन में। उर्वशी के रचनाकार कौन है? रामधारी सिंह दिनकर। व सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक की रचना किसने की थी? तो भास्कराचार्य ने। आगे बढ़ते हम लोग, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है दोस्तों, देखेंगे आप लोग। क्वेश्चन है गीतांजलि के रचनाकार कौन है? करेक्ट आंसर होगा रविन्द्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट है साकेत की रचना किसने की? मैथिली शरण गुप्त ने। भारत किस प्रकार की अर्थव्यवस्था का उदाहरण? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था। और सत्रिया किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्री थे? असम का। चार क्वेश्चन एक साथ देखेंगे। पहला है कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया था? करेक्ट आंसर होगा विज्ञान के क्षेत्र में। फिर है बुकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में। और पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पत्रकारिता के क्षेत्र में। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन क्या है आपका? संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल। और किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता? तो विटामिन के है। आगे बढ़िए, हड़प्पाकालीन स्थल लोथल किस नदी के तट पर स्थित है? भोगवा। कालिदास किसके दरबार में रहते थे? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? दंतीदुर्ग ने। और आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं।
तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.